Hello guys, my name is Ashish and welcome to We Trade Institute YouTube channel. आज की वीडियो जो हमारी है ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है, जो कि हमारा सेकंड पार्ट है कि how to read chart like a pro. ये सीरीज मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूं जो कि मार्केट के अंदर ट्रेड करना चाहते हैं लेकिन एक प्रॉपर नॉलेज नहीं मिल पा रहा। ये पूरी सीरीज द्वारा मैं आपको वो सारे पॉइंट्स बताऊंगा जो कि price action के रिलेटेड है कि कैसे आपको price action के ऊपर ट्रेड करना चाहिए, क्या price action स्ट्रेटजी होती है, एवरीथिंग। तो ये सीरीज को आराम से देखना। एंड I know कि वीडियो काफी लेट आई है सेकंड पार्ट का, लेकिन आने वाले टाइम में ऐसा नहीं होगा। तो अभी तक क्या आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो जाके देखो, जिसके अंदर मैंने सप्लाई जोन क्या होता है, डिमांड जोन क्या होता है, ये सब कुछ बताया है, राइट। अभी आज की जो वीडियो है इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा ट्रेंड के बारे में। देखो मार्केट के अंदर तीन टाइप के ट्रेंड होते हैं। तो सबसे पहला जो ट्रेंड होता है वो होता है हमारा अप ट्रेंड, ठीक है, अप ट्रेंड। अब अप ट्रेंड का मतलब क्या होता है? देखो अप ट्रेंड का मतलब ये होता है कि प्राइस यहां पे स्लोली स्लोली अप साइड में जा रही है, जो कि दिखता है हमारा कुछ इस हिसाब से। अगर मैं जाता हूं यहाँ पे और यहाँ पे सर्च करता हूं अप ट्रेंड, ठीक है, चार्ट, ठीक है, अप ट्रेंड चार्ट पे क्लिक करते बराबर यहाँ पे देखो आप कुछ इस तरीके का एक चार्ट नजर आएगा, जिसके अंदर आपको क्या दिख रहा है कि प्राइस एक बार ऊपर गई, राइट, यहां से देखो प्राइस ऊपर गई, फिर एक नीचे लगाता है, ठीक है, ये लो लगाता है, फिर एक ऊपर जाता है, फिर एक लो लगाता है, ये ऊपर जा रहा है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ पे हायर लो हमें देखने को मिल रहा है और अपर साइड में हायर हाई देखने को मिल रहा है। अब मैं इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है ये चीज समझाता हूं। देखो अब क्या होता है यहाँ पे कि मार्केट हमेशा कोई क्यों इस तरीके से जाता है और एक बिगिनर ट्रेड क्या गलती करता है इसके अंदर। देखो यहाँ पे अगर कोई भी स्टॉक यहां से अपसाइड में जा रहा है, समझ लो आप मेरी बात, कोई भी स्टॉक अगर अपसाइड में जा रहा है तो वो कभी भी इस तरीके से ऊपर नहीं जाता। मार्केट का रूल है वो कि चार्ट हमेशा कुछ इस तरीके से चलेगा, चाहे आप कोई भी टाइम फ्रेम यूज कर लो। देखो यहाँ पे एयू बैंक का चार्ट ओपन है, राइट। एयू बैंक अगर देखेंगे वन डे टाइम फ्रेम के अंदर तो जिगजैग पैटर्न दिख रहा है आपको, राइट। अगर यही चीज मैं पंद्रह मिनट में ओपन कर लूं, जिगजैग पैटर्न दिख रहा है, राइट। यही चीज मैं अगर पांच मिनट में ओपन कर लूं तो भी जिगजैग दिख रहा है। यही चीज मैं अगर वन आवर में ओपन कर लूं तो भी आपको जिगजैग दिख रहा है। अब ये चीज क्यों? Because chart जो है वो हमेशा जिगजैग में ही चलता है। अब अप ट्रेंड जो है वो क्यों ऐसा चलता है, हायर लो लगाता है, मतलब हायर हाई लगाता है, हायर लो लगाता है। देखो यहां से क्या हुआ, कोई भी चलो चार्ट पकड़ लेते हैं बैंक निफ्टी का। चलो बैंक निफ्टी का छोटे कोई भी स्टॉक है एक पर्टिकुलर, सौ रुपए की इसकी प्राइस है, राइट, हंड्रेड रुपीज की इसकी प्राइस है। देखो मार्केट का एक रूल है, एक साइकोलॉजी समझो कि हमें अगर यहाँ पे ट्रेड करना है तो हमें उस तरीके से सोचना चाहिए जैसे इन्वेस्टर सोचता है या एक ऑपरेटर सोचता है। अगर आप एक रिटेलर जैसे सोचोगे ना तो आप यहाँ पे पैसा नहीं कमा पाओगे, राइट। अब मार्केट का क्या रूल है कि यहाँ पे हमें कोई भी चीज तब पता चल पता चलती है जब वो हो जाती है। For example AU small finance bank, ठीक है, ये हंड्रेड रुपीज से डेढ़ सौ रुपए हो गया, हमें अभी पता चला कि डेढ़ सौ रुपए का हो गया, राइट।
अब हम क्या सोचते हैं यहाँ पे कि यार ये डेढ़ सौ रुपए का हो गया, अब ये दो सौ जाएगा, और हम यहाँ पे बाय करते हैं, राइट, हम यहाँ पे बाय करते हैं। फिर ये क्या करता है, मार्केट नीचे आ जाता है, फिर हमारे एसएल हो जाते हैं। अब ये चीज क्यों हुई? बिकॉज ये चीज समझो, अगर कोई भी पर्टिकुलर स्टॉक अगर हंड्रेड रुपीज से वन फिफ्टी का वन फिफ्टी का जंप लगाया है, ठीक है, तो इसका मतलब है अब इसके अंदर एक प्रॉफिट बुकिंग आएंगी। प्रॉफिट बुकिंग क्यों आएंगी? क्योंकि ये चीज समझो, अगर मैंने सौ रुपए में कोई चीज बाय करके रखी है, मान लो आपने बाय करके रखी है, उसका भाव डेढ़ सौ रुपए हो जाता है, तो क्या प्रॉफिट बुक नहीं करोगे यहाँ पे? बिल्कुल करोगे, राइट। तो ये क्या होता है, एक मार्केट यहाँ पे एक स्विंग लगाता है, राइट, ये एक मार्केट छोटा सा करेक्शन दिखाता है जिसे हम कहते हैं पुल बैक। अब ये जब पुल बैक आता है तो यहाँ पे एक बिगिनर क्या सोचता है कि यार अब ये डेढ़ सौ से वापस से सौ पे जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता, राइट। क्यों नहीं होता? देखो, किसी भी स्टॉक को अगर ऊपर जाना है तो यहाँ पे न्यू पैसा एंटर होना बहुत जरूरी है। न्यू पैसा क्यों? देखो, अगर किसी ने सौ पे खरीदा है, राइट, वो डेढ़ सौ पे यहाँ पे बुक कर लेगा, करेक्ट, लेकिन यहाँ पे नए लोग भी तो एंटर होंगे ना, क्योंकि ये डेढ़ सौ से दो सौ भी जा सकता है, राइट। तो ये प्राइस थोड़ा सा करेक्शन दिखाता है। करेक्शन दिखाने के बाद यहाँ पे क्या होता है, ये यहाँ पे एक स्विंग क्रिएट करता है। फिर अगर ये अपसाइड में जाता है, ठीक है, अपसाइड में जाता है और ये डेढ़ सौ की लेवल तोड़ देता है, ठीक है, डेढ़ सौ की लेवल अगर तोड़ देता है तो इसका मतलब क्या है, जिन लोगों का एसएल था हंड्रेड रुपीज पे, अब उनका एसएल आ गया है वन थर्टी पे। ये क्या कर लेते हैं, अपना एसएल ट्रेल कर लेते हैं। और ये जो फॉल आया इसे हम कहते हैं फर्स्ट पुल बैक। और फर्स्ट पुल बैक में कभी भी मार्केट के अंदर ट्रेड नहीं करना चाहिए। अगर आप यहाँ पे ये सोच रहे हो कि मार्केट नीचे गिरेगा तो आप गलत हो, बिकॉज ये प्रॉफिट बुकिंग है। आप यहाँ पे शॉर्ट करते रह जाओगे और मार्केट थोड़ा सा नीचे आएगा, फिर घुमा देगा और आपका एसएल हिट कर देगा, बिकॉज मार्केट जो है वो भी अप ट्रेंड के अंदर है, राइट। फिर ये क्या करेगा, डेढ़ सौ की लेवल तोड़ेगा। अब जैसे डेढ़ सौ की लेवल तोड़ी तो यहाँ पे जो सेलर्स है उनका एसएल हिट हो गया, बायर्स यहाँ पे फिर एक्टिवेट होंगे, राइट। तो लोग यहाँ पे क्या करेंगे, फिर से बाय करेंगे, लेकिन उनका एसएल फिर से यहाँ पे हिट होने वाला है। क्यों हिट होगा? बिकॉज ये थोड़ा सा ऊपर जाएगा फिर वापस से डाउन लगाएगा। डाउन इसलिए लगाएगा बिकॉज वापस से प्रॉफिट बुकिंग आएंगी। क्यों प्रॉफिट बुकिंग आएंगी? क्योंकि जिन्होंने एक सौ, मतलब जिन लोगों ने एक सौ तीस पे बाय करके रखा है, अब वो लोग यहाँ पे क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करेंगे, एक सौ सत्तर पे अपना प्रॉफिट बुक करेंगे। और मार्केट के अंदर एक न्यू पैसा एंटर होना चाहिए, तो मार्केट यहां से वापस एक स्विंग लगाएगा। अब ये स्विंग कहां से लगाएगा, जो इसका रेसिस्टेंस था वो रेसिस्टेंस का एज अ सपोर्ट की तरह काम करेगा, जो कि मैं प्रीवियस वीडियो के अंदर बता चुका हूं। तो अगर अभी तक के आपने वो वीडियो नहीं देखी तो सबसे पहले वो वीडियो जाके देखो। और ऐसे बहुत सारे पार्ट्स लेके आऊंगा मैं, कम से कम दस पंद्रह पार्ट्स लेके आऊंगा जिसके अंदर मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि कैसे आपको इंट्राडे में ट्रेड करनी चाहिए, कैसे आपको स्टॉक्स फाइंड आउट करना चाहिए। समझ आओ मेरे बात, एक प्रॉपर सेटअप बताऊंगा मैं आपको price action का। लेकिन ये सारे रूल्स है price action के, जब तक कि आप ये चीज नहीं समझोगे तब तक कि आप मार्केट के अंदर कुछ नहीं कर सकते। तो अपने बुक के अंदर ये सारे पॉइंट्स लिखना स्टार्ट करो और इसके ऊपर प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो। कम से कम चार पांच महीने इसके ऊपर प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। फिर उसके बाद में आपको रिजल्ट दिखेंगे। फिर मैं आपको एक मैनेजमेंट के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, वो मैनेजमेंट आपको एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनाएगा। उसके बाद में आप यहाँ पे बड़े फंड के साथ में ट्रेड कर सकते हो। डायरेक्टली बड़े फंड के अंदर ट्रेड मत करना, पहले प्रैक्टिस करना।
फिर यहाँ पे क्या होगा, ये मार्केट फिर से अप साइड जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट एक हायर लो लगा रहा है डाउन साइड में, और अपर साइड में क्या लगा रहा है, हायर हाई लगा रहा है। इसे हम कहते हैं अप ट्रेंड, राइट। अब अप ट्रेंड के अंदर हमेशा चीज याद रखना, अप ट्रेंड दिखता है आपका कुछ इस तरीके से चैनल की तरह कि मार्केट बस इस तरीके से जाते रहता है, राइट। तो यहाँ पे आपको क्या सोचना है, ये जो डाउन साइड से ट्रेंड लाइन आ रही है, ये ट्रेंड लाइन पे आपको बाय करने के बारे में सोचना है, राइट। आप बाय कब तक के करते रहो, जब तक के ट्रेंड लाइन नहीं टूटती, अगर मैं सही बात बताऊं तो। क्यों? क्योंकि एक टाइम आएगा कि ये जो अप ट्रेंड है इसका जो ट्रेंड है वो चेंज हो जाएगा, इसका जो ट्रेंड है वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अब ये जो चेंज है ये क्यों आता है, अब ये चीज समझो, ठीक है। देखो अगर हम अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहे हैं, मार्केट का रूल क्या है, अगर जहां पे ट्रेंड है वहां पे ट्रेड करो। अगर मार्केट अप ट्रेंड में है तो अप ट्रेंड में ट्रेड करो, बाय के बारे में सोचो, सेल के बारे में नहीं सोचो। लेकिन एक समय ऐसा आएगा कि ये जो अप ट्रेंड है ये टूटेगा। अब ये कैसे पता लगेगा कि ये जो ट्रेंड है ये टूट चुका है, तो ये चीज समझो। देखो अगर कुछ इस तरीके से, इस तरीके का चैनल अपने पास में बना हुआ है, राइट, इस तरीके का कुछ चैनल अपने पास में बना हुआ है, राइट, तो मार्केट क्या करता है, ऊपर गया नीचे आया, ऊपर गया नीचे, आपने यहाँ पे बाय किया, क्योंकि यहाँ पे क्यों नहीं कर सकते बाय, क्योंकि आपको पता ही नहीं था कि इस तरीके से ट्रेंड लाइन बनी है, राइट। फिर मार्केट ऊपर गया, फिर मार्केट नीचे आया, यहाँ पे बाय करो, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर नीचे आया, यहाँ पे बाय करो। अब बाय कैसे करना है, क्या कैंडलस्टिक पैटर्न्स वगैरह होते हैं, यहाँ पे भी छोटा मोटा price action देखना पड़ता है, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा आगे वाली वीडियोस के अंदर, ठीक है। अब इसे अब ट्रेंड कैसे चेंज होते हैं ये चीज समझो। फिर अगर ये ब्रेक कर देता है, राइट, जैसे ही इसने ब्रेक किया डायरेक्टली शॉर्ट कभी भी नहीं करना। क्यों नहीं करना, क्योंकि ये चीज समझो, मार्केट जो है वो अप ट्रेंड के अंदर है। अप ट्रेंड को अगर आप शॉर्ट करोगे तो यहाँ पे आपके एसएल हिट होंगे, राइट, यहाँ पे आपके एसएल हिट होंगे। क्यों? क्योंकि ये जो मार्केट है, ये जो ऑपरेटर्स है, ये आप लोगों को ट्रैप कर रहे हैं। क्यों ट्रैप कर रहे हैं ये चीज समझो, क्योंकि अभी जो मार्केट के जो बड़े लोगों के एसएल लगे हुए हैं वो कहां पे लगे हुए हैं, ये स्विंग के ऊपर। जब तक कि ये स्विंग नहीं टूटता मार्केट के अंदर फॉल नहीं आएगा, ये चीज आप लिख के ले लो। जब ये स्विंग टूटेगा तभी मार्केट के अंदर फॉल आएगा। लेकिन एक बिगिनर क्या करता है कि वो एक चीज रट चुका है कि ट्रेंड लाइन टूटी तो ट्रेड कर लो, सपोर्ट टूटा तो ट्रेड कर लो। अरे नहीं, ट्रेंड लाइन टूटी तो कंफर्मेशन मिलता है कि ये ट्रेंड में भी चेंज हो सकता है, लेकिन ये कंफर्म तभी होगा जब ये वाला स्विंग टूटेगा। जब ये वाला स्विंग टूटेगा तो जिन लोगों ने यहां पे बाय करके रखा है वो लोग अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करेंगे। अब जब ये लोग अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करेंगे तो इसका मतलब क्या है, ये लोग अपने स्टॉक्स बेचेंगे, करेक्ट, ये लोग अपने स्टॉक्स बेचेंगे। जब ये लोग अपने स्टॉक्स बेचेंगे तो एक रिटेलर्स यहां पे अपने स्टॉक्स सेल मारेगा।
समझ रहे हो, यहाँ पे शॉर्ट करेगा वो लोग, तो मार्केट डाउन साइड में गिरेगा। लेकिन यहाँ पे बहुत बार क्या होता है कि ब्रेक होते बराबर सीधा सीधा फॉल आ जाता है, तो हमें वहाँ पे एंट्री नहीं मिलती। मार्केट के अंदर बहुत बार ऐसा होता है कि आप लोगों को एंट्री नहीं मिलेगी, तो इस चीज से निराश मत होना, करेक्ट। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, अगर ये इस तरीके से ब्रेक हो जाता है तो सबसे पहले वेट करो, क्या ये ब्रेक होने के बाद कुछ इस तरीके से साइडवेज जोन क्रिएट करता है, राइट। क्या कह रहा हूँ, साइडवेज जोन क्रिएट करता है क्या? ब्रेक हो गया, ब्रेक होने के बाद में साइडवेज जोन क्रिएट हो गया। ये साइडवेज जोन किस तरीके, किसी भी तरीके से रह सकता है, ये मे बी ऐसा भी रह सकता है, ये मे बी ऐसा भी रह सकता है, या ये राइजिंग वेज भी रह सकता है। मैं चार्ट पैटर्न वगैरह सबके ऊपर वीडियो लेके आऊँगा, डोंट वरी, ठीक है। अगर ये इस तरीके से हो जाता है, राइट, अभी यहाँ पे क्या होगा कि जिन लोगों के एसएल यहाँ पे लगे होंगे ना, वो लोग सारे अभी डर जाएँगे, बिकॉज अभी क्या हो रहा है, मार्केट जो अप ट्रेंड के अंदर है वो अभी एक सिग्नल दे रहा है कि वो ब्रेक हो चुका है, ब्रेक होने के बाद में वो साइडवेज जा रहा है, राइट। ये हमारा सेकंड ट्रेंड होता है साइडवेज, ठीक है। अभी अगर इसने इसका लो ब्रेक कर दिया, ये जो साइडवेज हुआ है, अगर इसने इसका लो ब्रेक कर दिया तो इसका मतलब है कि ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है इसका अभी ट्रेंड चेंज होने वाला है। जैसे ही इसने लो तोड़ा, यहाँ पे आप शॉर्ट कर सकते हो, इसके ऊपर एसएल लगाना या जिस कैंडल ने ब्रेक किया है उस कैंडल का एसएल आप लगा सकते हो। टारगेट क्या लेना है आपको, वन इस टू टू का टारगेट लेना है, या आप ये स्विंग्स के टारगेट प्लान कर सकते हो। लेकिन इतना याद रखना, कोई भी एक ट्रेंड होता है अगर वो डायरेक्ट ब्रेक होता है तो कभी भी शॉर्ट मत कर देना, चाहे वो इंट्राडे हो चाहे वो कुछ भी हो। ये सिंपल रूल्स है मार्केट के, करेक्ट। अब इसका एक एग्जांपल बताता हूं मैं आपको, ठीक है। अब यहाँ पे मैं एक चीज सर्च कर लेता हूँ, एलटी। अगर एलटी सर्च करूँगा वन आवर के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे ना यहाँ पे, तो आपको एक चैनल नजर आ रहा होगा। यहाँ पे चैनल किस तरीके का नजर आ रहा है मैं देखो बताता हूँ आपको। यहाँ से कुछ इस तरीके का चैनल आपको नजर आते हुए देखने को मिल रहा है, राइट। अब यहाँ पे हुआ क्या है ये देखो, यहाँ पे ये चीज ब्रेक हो गई, राइट। ब्रेक होते बराबर ये चीज देखो कि यहाँ पे सारे लोग ट्रैप हो गए। क्यों ट्रैप हो गए? अब लोगों ने सीखा क्या है, लोगों ने सिर्फ एक चीज सीखी, बॉस ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई, शॉर्ट करो। बट देखो ब्रेक होते बराबर मार्केट रिवर्ट चले गया। क्यों रिवर्ट चले गया? बिकॉज ये जो चैनल है ये अप ट्रेंड का है, और अप ट्रेंड में अगर मैं शॉर्ट के बारे में सोच रहा हूँ then I am wrong, because मैं मार्केट के अगेंस्ट में ट्रेड कर रहा हूँ। ये जो ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई है इसने सिर्फ कंफर्मेशन दिया है कि यहाँ से ट्रेंड चेंज हो सकता है। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे कोई चीज तो मार्केट के अंदर अभी भी स्विंग्स होल्ड है, दिख रहा है आपको, ये स्विंग्स होल्ड है। क्या ये स्विंग ब्रेक हुआ है? नहीं हुआ है, मतलब ये लोग मार्केट को ऊपर लेके जा सकते हैं। लेकिन अभी के टाइम पे यहाँ पे क्या हुआ, एक मार्केट ने यहाँ पे कुछ इस तरीके से चैनल बना दिया, ये देखो ये रहा, ये दिख रहा है आपको इस तरीके का। मतलब अभी देखो क्या हुआ है इसके अंदर, ये जो एक चैनल था ये ब्रेक हो चुका है। चैनल ब्रेक होने के बाद कुछ इस तरीके से साइडवेज हो रहा है। अगर अभी ये ब्रेक करेगा ना तो ये सारे लोग यहाँ पे पैनिक कर जाएंगे। तो ये जो एलटी स्टॉक है ये मंडे के लिए हमारे लिए एक सेलिंग साइड में जा सकता है, राइट। तो इस तरीके से आपको ये चीज समझनी है कि वन डे के अंदर ये क्या हो रहा है, सॉरी वन आवर के टाइम फ्रेम पे अगर कुछ इस तरीके से आपको स्टॉक दिख रहे हैं तो आप इसको इंट्राडे के लिए सिलेक्ट कर सकते हो। और सेम चीज अप्लाई होगी आपकी डाउन ट्रेंड के अंदर। डाउन ट्रेंड का मैं एग्जांपल नहीं दूंगा, वो चीज आपका होमवर्क है, इसी का उल्टा करना है आपको डाउन ट्रेंड के अंदर। लेकिन ये जो चीज हो गई ये हो गई आपकी बड़े टाइम फ्रेम के लिए, राइट। लेकिन मैं यही चीज अगर आपको बताऊं स्मॉल टाइम फ्रेम के अंदर पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे तो कैसे होगा। तो पांच मिनट का जो टाइम फ्रेम होता है उसका जो अप ट्रेंड होता है स्कैल्पिंग का वो थोड़ा सा अलग होता है। मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के द्वारा आपको समझाता हूँ, राइट। ये देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे देखो अभी जो फ्राइडे का मार्केट था, मैंने आपको पहला पुल बैक बताया है मार्केट के अंदर, ठीक है। अब मार्केट यहाँ पे क्या कर रहा है, कंटिन्यूसली फॉल आ गया। जब मार्केट कंटिन्यूसली फॉल आता है तो सारे लोग एक ही चीज सोचते हैं, क्या सोचते हैं कि अभी बाय के बारे में सोचो, बाय के बारे में सोचो, ठीक है। लेकिन ये आपकी गलत थिंकिंग है, ठीक है। गलत थिंकिंग क्यों है? अगर ये मार्केट कंटिन्यूसली फॉल हो रहा है और अब यहाँ पे सेल के बारे में सोच रहे हो तो भी आप यहाँ पे रॉन्ग हो। क्यों रॉन्ग हो? क्योंकि अगर आपको यहाँ पे सेल के बारे में सोचना है तो यहाँ पे आपको सबसे पहले फर्स्ट पुल बैक का वेट करना पड़ेगा। समझ आप मेरी बात? फर्स्ट पुल बैक का वेट करना पड़ेगा। फर्स्ट पुल बैक का वेट कैसे करना पड़ेगा? मार्केट नीचे आया या ये ऊपर जा रहा है तो ये हमारा फर्स्ट पुल बैक हो गया अकॉर्डिंग टू price action. और पहले पुल बैक में कभी भी ट्रेड नहीं होती। अगर आप ये सोच रहे हो कि यहां से मार्केट सीधा ऊपर चल जाएगा तो वी शेप रिकवरी बहुत रेयरली मिलती है, जो कि न्यूज बेस पे मिलती है। अब ये जो ऊपर जा रहा है मार्केट, ये हमारा फर्स्ट पुल बैक है वापस गिरने के लिए। तो आप ये चीज समझो कि मुझे यहाँ पे सेल की एंट्री मिलने वाली है, राइट। तो अब ये सेल की एंट्री आपको कैसे देखने को मिलेगी, अब ये चीज समझो। देखो इसके बहुत सारे एक रूल्स निकलते हैं। पहले तो प्रीवियस रेसिस्टेंस देख लो, अगर वो मिलता है तो वहां से फाइंड आउट कर सकते हो कि स्विंग्स कहां पे बनेगा। सेकंड मैं आपको एक price action रूल बताता हूँ स्विंग्स का, ये पांच मिनट बता रहा हूँ। देखो अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, मार्केट नीचे आया, ये पहली रेड कैंडल बनी। दूसरी कैंडल अगर आप देखोगे तो इसने क्या किया, अपने प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक कर दिया है, राइट। तो इसको अगर कंटिन्यूसली नीचे गिरना है और अगर न्यू एंट्री हमें चाहिए, न्यू एंट्री अगर हमें मिलनी चाहिए तो मार्केट को क्या करना पड़ेगा, एक पॉज कैंडल बनानी पड़ेगी। ये देखो यहाँ पे एक पॉज कैंडल बनाई, जैसे ही पॉज कैंडल का लो ब्रेक हुआ यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हो, उसके ऊपर ऐसा लगा के वन टू का आप यहाँ पे प्लान कर सकते हो, ठीक है। उसका जो मार्केट देखो कंटिन्यूसली अपसाइड में जा रहा है, ये कंटिन्यूसली अपसाइड के अंदर आप बाय की एंट्री मत बनाओ, मैं सिंसियरली आपको बात बता रहा हूँ। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक चीज समझो, देखो अब ये जो ट्रेंड है ये छोटा सा एक अप ट्रेंड है। क्यों अप ट्रेंड है? देखो यहाँ पे पांच मिनट की कैंडल है, राइट। इसने क्या किया, पांच मिनट पांच मिनट की कैंडल का बॉडी ब्रेक कर दिया।
राइट। यहाँ पे देखो पाँच मिनट की कैंडल की बॉडी ब्रेक कर दी, यहाँ पे देखो पाँच मिनट की कैंडल की बॉडी ब्रेक कर दी, पाँच मिनट की कैंडल की बॉडी ब्रेक कर दी, पाँच मिनट की कैंडल के साथ में मतलब ब्रेक की थी, क्लोजिंग नीचे दिया। लेकिन अगर आप यहाँ पे एक चीज नोटिस कर रहे हो तो वो क्या है, पाँच मिनट का जो लो है वो अभी तक के ब्रेक नहीं हो रहा, राइट, उसके नीचे अभी तक के कैंडल क्लोज नहीं हुई है। तो इसका मतलब क्या है, ये मे बी अभी अपसाइड में जा सकता है, ये मे बी अपसाइड यहाँ तक के भी जा सकता था, ये देखो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ तक के, राइट। लेकिन अभी हमें कैसे पता लगेगा कि ये जो पुल बैक है ये कहाँ पे खत्म होगा, तो इसका एक सिंपल लॉजिक है, आप यहाँ से लेके यहाँ तक के 50% काउंट कर लो। जैसे कि मैं यहाँ पे फिफ्थ रिट्रेसमेंट लगा लेता हूँ, मैं फिफ्थ रिट्रेसमेंट यहाँ से यहाँ तक के लगाऊँगा तो यहाँ पे देखो 0.5 आ गया, तो मैं 0.5 पे क्या करूँगा, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दूँगा, ठीक है। मैं ये भी नहीं करता हूँ, मैं आपको सीधा price action का रूल बताता हूँ कि कैसे पता लगेगा। देखो पहले एक चीज समझो यहाँ पे एक ध्यान से कि यहाँ पे क्या हो रहा है, कंटिन्यूसली पाँच मिनट के ऊपर कैंडल क्लोज हो रही है, कभी भी एक लो ब्रेक नहीं हो रहा, तो मतलब क्या है अपसाइड में ट्रेंड चालू है, ठीक है। लेकिन उसके बाद यहाँ पे देखो एक कैंडल हमें क्लोज होती हुई देखने को मिली जो कि पाँच मिनट के नीचे है, ओके, पहली कैंडल है, अवॉइड कर देना, ठीक है। उसके बाद में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अभी मार्केट क्या कर रहा है, प्रीवियस कैंडल का जो हाई है पाँच मिनट का वो ब्रेक नहीं कर पा रहा। यहाँ पे देखो कंटिन्यूसली ब्रेक कर रहा था और पाँच मिनट का लो भी ब्रेक नहीं कर पा रहा था मार्केट, करेक्ट। लेकिन ये टाइम पे क्या हो रहा है, मार्केट अभी पॉज ले गया, ठीक है। देखो मैं यहाँ पे कंटिन्यूसली जा रहा है ये स्विंग बनाते हुए, और अभी मार्केट क्या कर गया, पॉज कर गया। मतलब क्या है, पाँच मिनट की कैंडल का जो हाई है वो ब्रेक नहीं कर पा रहा और लो ब्रेक कर रहा है। देखो यहाँ पे लो ब्रेक कर दिया, यहाँ पे भी लो ब्रेक कर दिया, समझ रहे मेरी बात, यहाँ पे लो ब्रेक कर दिया, यहाँ पे देखो लो ब्रेक ब्रेक कर दिया। इसका मतलब क्या है कि मार्केट अभी पॉज ले रहा है, और पॉज मार्केट इसीलिए ले रहा है बिकॉज वो न्यू हाई क्रिएट नहीं कर पा रहा, और न्यू हाई अगर वो क्रिएट नहीं कर पा रहा तो इसका मतलब क्या है बॉस कि ये लेवल पे अपने पास में सेलर्स एक्टिवेट हो गए हैं। पहले क्या हो रहा था, यहाँ पे सेलर्स नहीं थे, सिर्फ बायर्स थे, क्योंकि वो बार बार न्यू हाई लगा रहा था। लेकिन जैसे ही उसने न्यू हाई बनाना स्टॉप किया तो ये चीज समझ जाओ कि मे बी अभी सेलर्स एक्टिवेट हो गए हैं। फिर यहाँ पे आपको एक इस तरीके से जोन दिखेगा, ठीक है। अगर ये जोन इस तरीके से दिख गया, इसका मतलब क्या है, ये इन लोगों का यहाँ पे एसएल था, इन लोगों का एसएल आ गया ये जोन के नीचे, मतलब ये लोग अभी डरना स्टार्ट करेंगे। जैसे ये जोन था, ये आया, टूटा, यहाँ पे आपकी एंट्री बनती है, ये एंट्री बनी, इसके ऊपर एसएल लगाया, one is to two done हो गया। या आप सिंपल यहाँ पे भी शॉर्ट कर सकते हो, यहाँ पे कैसे शॉर्ट करना है मैं वो चीज भी आपको बताऊँगा, डोंट वरी, मैं सब कुछ बताऊँगा आपको ये सीरीज के अंदर। मैं मैनेजमेंट की भी वीडियोस बनाऊँगा जिसकी मदद से आपको समझ में आएगा कि आपको कितनी क्वांटिटीज बाय करनी है। अभी हम क्या सीख रहे हैं, अभी हम ये चीज समझ रहे हैं कि एक ट्रेंड कैसे चेंज होता है। अभी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे market one day time frame के अंदर, ठीक है, डाउन ट्रेंड किसे कहते हैं? डाउन ट्रेंड होता है lower high and lower low, जो कि दिखता है आपका कुछ इस तरीके से, करेक्ट। यहाँ पे आप ये चीज समझो, देखो यहाँ पे अभी बैंक निफ्टी जो है वो कौन से ट्रेंड के अंदर, वो लोअर हाई के अंदर है। देखो ये लोअर हाई बन गया, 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 ये लोअर हाई बन गया। तो यहाँ से देखो प्रॉपर मार्केट नीचे गिरा है। अब ये जो बैंक निफ्टी है वो यहाँ तक के नीचे आएगा, देखिए यहाँ तक के नीचे आएगा। तो मंडे के दिन अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होते बराबर अगर डाउन साइड की रैली दिखा तो आपको यहाँ पे सिर्फ सेल के बारे में सोचना चाहिए। ये तो वीडियो हो गई सिर्फ अप ट्रेंड के बारे में और डाउन ट्रेंड के बारे में। डाउन ट्रेंड का एग्जांपल मैंने दी, नहीं दिया, वो आपको खुद प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे मैं और वीडियोस लेके आऊंगा कि आपको एंट्री कैसे लेनी है, एक सेटअप बताऊंगा प्रॉपर price action का। तो अगर वो वीडियो चाहिए और ये जो सीरीज है ये आपको कंटिन्यू चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर लिख देना कंटिन्यू। और अगर वीडियो फास्ट में चाहिए तो एक बार लिख देना फास्ट टाइप, ताकि मुझे समझ में आ जाए कि भाई हाँ आप लोगों को सारी चीजें समझ में आ रही है। और मैं एक और चीज ट्राई कर रहा हूं आप लोगों के लिए, वो ये है कि मैं वो सारे ट्रेड रिकॉर्ड करूं जो कि मैं पर्सनली लेता हूं, चाहे वो ऑप्शन बाइंग हो, चाहे वो ऑप्शन सेलिंग हो, चाहे वो यहाँ पे इक्विटी क्यों ना हो। फिर वो रिकॉर्ड करके मैं आपको लाइव मार्केट में समझाऊंगा कि कैसे मैं यहाँ पे ट्रेड ले रहा हूं। तो अगर ये चीज भी अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में सिर्फ इतना लिख देना लाइव trading, तो मैं उसके ऊपर भी आप लोगों के लिए वीडियो लेके आऊंगा। आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना गाइस। हम ट्वेंटी के के बहुत करीब है, इस वीडियो के अंदर ट्वेंटी के यहाँ पे अपने हिट करा दो तो मैं आप लोगों के लिए आगे बहुत सारी प्लानिंग्स लेके आऊंगा, जिसके मदद से मैं गारंटी देता हूं कि आप एक trading सीख पाओगे। चलो guys, bye bye and take care.